नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज इस वीडियो में हम छठी कक्षा संस्कृत के छठे पाठ समुद्र तट, इसके एनसीईआरटी के प्रश्नोत्तर डिस्कस करने वाले हैं। इससे प्रीवियस वीडियो में ये चैप्टर आपको पढ़ाया जा चुका है। उम्मीद है पाठ आप सभी ने समझ लिया होगा। अब बारी है पाठ के आखिर में जो प्रश्न दिए हुए हैं उनके उत्तर कैसे लिखने हैं आपको। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। अगर आप नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अभ्यास में पहले है उच्चारणम कुरुत, उच्चारण करिए इन शब्दों का। सबसे पहला शब्द है तरंगई, तरंग अर्थात लहरें जो होती है। मत्स्य जीविनः यानी कि मछुआरे, विदेशी पर्यटकेभ्य विदेशी पर्यटकों के, संगम जहाँ पर संगम होता है दो नदियाँ मिलती हैं दो या उससे ज़्यादा, त्रिसशु तीनों तरफ से, विदेशिक व्यापाराय विदेशों के व्यापारी, प्रायद्वीप, प्रायद्वीप हम बोलते हैं एक ऐसी जगह को जो तीन तरफ से पानी से घिरी हो, बंगोपसागर बंगाल की खाड़ी को बंगोपसागर कहा गया है, चंद्रोदय ये चंद्र और उदय को मिलके बना है ये शब्द, चंद्र प्लस उदय। संस्कृत में ऐसी बहुत सं, उदय माफ करिएगा उदय, बहुत सारी संधि आपको मिलती है। शब्द जो है एक से ज़्यादा शब्दों से मिलके बना है, जैसे विदेशी और पर्यटक एभ्य, इसको मिलके बना ये मत्स्य जीविना, ओके। बंगोप सागर को मिलके बंगोप सागर बना है। तो अगर आप थोड़ा सा इनको संधि विच्छेद कर पाते हैं, थोड़ा स्प्लिट कर सके, तो प्रोनाउंसिएशन भी इजी हो जाती है और मतलब भी आपको अच्छे से समझ में आता है। अब बात करते हैं अधोलिखिताम प्रश्नानाम उत्तरम लिखित। एक बात मैं आपको पहले बता दूं, जितने भी आपके संस्कृत के प्रश्नोत्तर है आपको याद नहीं करने, क्योंकि कभी एग्जाम में नहीं आते हैं। लेकिन हाँ, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, ऐसा देखा जाता है, इसका एक पैराग्राफ दे दिया मान लीजिए ये, और इसके बेसिस पर फिर क्वेश्चंस पूछेगा, ये ज़रूर होता है। कहने का मतलब है कि आपको प्रश्नों के उत्तर कैसे दे पाएंगे आप, जब आप उसको समझ पाएंगे। तो पाठ को समझिए और प्रश्नों के उत्तर ढूंढने की कोशिश करिए, याद नहीं करना है, ओके। पहला प्रश्न है आपका, जनाः काभि जल विहारम कुर्वन्ति। जना अर्थात लोग किसमें जल विहार करते हैं। आपको अगर फुल सेंटेंस में आंसर लिखना है आप लिखेंगे जनाः, काभी की जगह आप लिख देंगे नौकाभी। जिस विभक्ति में क्वेश्चन पूछा होता है उसी में ही हम आंसर देते हैं। नौकाभी जल विहारम कुर्वन्ति, ये हमने देखा था अगर आपने पाठ पढ़ा है कि नौका में वो जल विहार करते हैं, एंड फुल स्टॉप, पूर्ण विराम। भारतस्य दीर्घतमः समुद्रतटः कः। भारत का दीर्घतम अर्थात सबसे बड़ा समुद्र तट है, समुद्र तट कौन सा है? तो आप लिखेंगे भारतस्य दीर्घतम समुद्र तट है, भारत का सबसे दीर्घ सबसे बड़ा समुद्र तट कौन सा है, आपको याद है? मेरीना तट।
मेरीना तट है, क्योंकि कह है तो तट है। मेरीना तट इसका सबसे बड़ा समुद्र तट है। जनाः कुत्र स्वैरम विहरन्ति, लोग कुत्र अर्थात कहाँ, कहाँ पर अपनी इच्छा से स्वैरम बहुत ही से घूमते हैं, विहार करते हैं। विहार करना अर्थात घूमना। यह हमने देखा था, ये मुंबई के जुहू तट पर करते हैं। तो आप लिखेंगे जनाः, कुत्र की जगह लिख देंगे जनाः जुहू तट, जुहू तट है, तट पर स्वैरम विहरन्ति। ओके एंड फुल स्टॉप। ये प्रश्न के उत्तर लिखने का तरीका मैं बता रही हूँ, सिर्फ एक जो प्रश्न वाला आपका शब्द है वो बदलना है आपको, बाकी फुल सेंटेंस वैसे ही आप रखेंगे। बालकः बालिका भी किम रचयन्ति, बालक बालू का भी बालू से मतलब रेत से, किम क्या रचयन्ति, क्या किसकी रचना करते हैं, तो हमने देखा था वो बालू के घर बनाते हैं। तो आप लिखेंगे बालकः बालक, बालू का भी मतलब रेत से, किम की जगह आप लिख देंगे बालू गृहम, बालू गृहम मतलब बालू के घर, क्योंकि किम है इसलिए गृहम आया है। रचयंती अगर कहा होता तो बालू ग्रहा आता, का भी होता तो बालू ग्रहा भी आता। समझ रहे हैं आप, जिस विभक्ति में प्रश्न है उसी विभक्ति में उत्तर होगा। कोच्चि तट है केभ्य ज्ञायते, कोच्चि तट किसके लिए जाना जाता है, तो आप लिखेंगे कोच्चि तट है, कोच्चि का जो तट है किसके लिए जाना जाता है, नारियल के पेड़ों के लिए। तो केभ्य इसने बोला है तो आप लिखेंगे नारियल के पेड़, नारियल को क्या कहते हैं, नारी, नारिकेल फलेभ्य, ये एक ही शब्द है, नारिकेल के फल के लिए मतलब नारियल के फल के लिए जाना जाता है। केभ्य है इसलिए नारिकेल फलेभ्य आया। ओके, तो ये थोड़ी थोड़ी चीज़ है, आप अभी से ऑब्जर्व करना शुरू करेंगे संस्कृत में तो ही अच्छे से आंसर कर पाएंगे। लोग का भी जल विहारम कुर्वन्ति, किस में जल विहार करते हैं, तो नौका भी। भारत का दीर्घतम समुद्र तट है कह, तो मेरीना तट है। लोग कहाँ पर उससे विहार करते हैं, जुहू तट है। कुत्र की जगह, जू कुत्र का मतलब ही कहाँ होता है, इसमें कोई विभक्ति नहीं लगी तो इसलिए इसमें जुहू तट आएगा। जुहू तट और ये मुंबई में है। मेरीना तट ये आपका चेन्नई में है। ठीक, बालक बालू, बालक जो है वो बालू से यानी कि रेत से क्या बनाते हैं, तो बालू गृहम, क्योंकि किम था इसलिए बालू गृहम। कोच्चि तट केभ्य ज्ञायते किसके लिए जाना जाता है, तो नारिकेल फलेभ्य से यानी कि नारियल के फल से वो जाना जाता है। चलिए उम्मीद है ये आप समझ गए होंगे। अगेन हम सेइंग, अगर आपने पार्ट ध्यान से पढ़ा है ये, अगर नहीं पढ़ा है तो पहले पुरानी वीडियो देख लीजिए, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा प्रश्नोत्तर में।
अब है मंजूषात, मंजूषा मतलब होता है ये जो आपको दी हुई है, ये मंजूषा है। मंजूषा से पदानी चित्वा, पदों को चुनकर मतलब शब्दों को चुनकर रिक्त स्थानानि पूर्यत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। बंगोपसागर है, बंगाल की खाड़ी, प्रायद्वीप, पर्यटनाय, क्रीड़ा, संगम। ओके, कन्याकुमारी तटे, कन्याकुमारी के तट पर त्रयाणाम तीन सागरों का डैश भवती, क्या होता है? तो तीन सागरों का संगम होता है, ये आएगा यहाँ पर संगम। ये आपके पार्ट से ही है, पार्ट अगर आपको याद है। भारत देश है डैश इति कथ्यते, भारत देश को ये इसलिए कहा जाता है, भारत देश को क्या कहा जाता है? प्रायद्वीप, क्योंकि इसके तीनों सागर पर, सॉरी माफ करिएगा, तीनों दिशाओं में सागर है। इधर बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब सागर है और नीचे हिंद महासागर है। जना समुद्र तटम डैश आगच्छन्ति, लोग समुद्र तट पर क्या करने आते हैं? पर्यटनाय, पर्यटन के लिए आते हैं। नाय। बालकेभ्य बालक डैश रोचते, किस चीज़ को बहुत एंजॉय करते हैं? क्रीड़ा, खेल को। भारतस्य पूर्व दिशायाम, भारत की पूर्व दिशा में, पूर्व ये होता है, ये पूर्व दिशा होती है हमेशा, ये पश्चिम, ऊपर उत्तर और नीचे दक्षिण। तो पूर्व दिशा में क्या है? भारत के पूर्व दिशा में है बंगोपसागर, बंगोपसागर है अस्ति, ठीक, ये आपके ब्लैंक्स हैं। आगे आते हैं यथा योग्यम, जैसे योग्य हो योजित, इनको योज आ, मतलब जोड़िए। समुद्र तट है, समुद्र तट पर क्या होता है? पर्यटनाएं, पर्यटन आते हैं। क्रीडनकम, क्रीडनकम मतलब क्या होता है? खेलनाए। दुग्धम, दूध क्या देता है हमें? पोषण देता है, पोषणाए। दीपकम, दीपक क्या देता है? दीपक मतलब दिया, वो हमें प्रकाश देता है। विद्या, विद्या से क्या मिलता है? ज्ञान मिलता है। ओके, नेक्स्ट, तृतीया विभक्ति प्रयोगेण रिक्त स्थानानि पूर्य, तृतीया विभक्ति का प्रयोग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। जैसे व्योम मित्रेण सह गच्छ-, गच्छति, व्योम मित्र के साथ गया है, तो तृतीया विभक्ति में मित्र का मित्रेण हो गया। और जितने भी हमारे ये आकारांत पुल्लिंग है, जितने भी आकारांत पुल्लिंग है, सब में एण लगेगा। जैसे कि आपका कंदुक है, कंदुक मतलब गेंद, एक है एक वचन है, अहम अपि मतलब मैं, अपि मतलब भी, मैं भी डैश खेलामी, मैं भी इससे खेलूंगा, किससे? गेंद से। तो कंदुकेन, कंदुकेन, क्योंकि मित्र का मित्रेण हो गया एक वचन। बाकी उसमें एक वचन नहीं है, जैसे यहाँ पर अश्वा बहुत सारे घोड़े हैं, यहाँ पर बालका बहुत सारे बालक है। ओके, अ, उसके बाद तड़ाग है, कमल है, कमल का वो लगाना है, कमल आपका आकारांत जरूर है लेकिन ये नपुंसकलिंग में जाएगा। बहुवचन में तृतीया विभक्ति में क्या होता है, मतलब, अ, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन से बताते हैं आपको। अगर एक वचन है तो एन लगेगा और बहुवचन है तो आई लगेगा। जैसे कमल है, इसका हो जाएगा कमलई, क्योंकि बहुत सारे कमल है इसीलिए। यहाँ पे सिर्फ एक गेंद थी, मैं गेंद से खेलूंगा मतलब एक से खेलूंगा, मित्र के साथ गया मतलब एक मित्र के साथ गया है। लेकिन अगर बहुत सारे हैं, तड़ाग में कमल विभाती शोभा देते हैं, तो कमल एक तो नहीं होगा, बहुत सारे होंगे, इसलिए कमलई लगा है। अश्वैक डैश सह धावंती, अश्वा जो है वो अश्व के साथ दौड़ती हैं, तो अश्वई मतलब बहुत सारे घोड़े, तो यहाँ पर अश्वई आएगा। मृगा डैश सह चरंती, मृगा जो है वो मृग के साथ चरते हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, मृगई, बहुत सारे मृग के साथ। ठीक, बालिका, ये सभी हमारे जो शब्द थे पुल्लिंग थे। बालिका हमारा स्त्रीलिंग शब्द है, स्त्रीलिंग की तृतीय विभक्ति में लगता है का भी। बाल का बालक बालिकाओं के साथ पढ़ते हैं, तो के साथ मतलब बालिकेभ्य, बालिका भी, बालिका भी। ओके, तो ये तृतीय विभक्ति में इस तरीके से आपके वचन चलते हैं। अगर आप चाहे तो राम का देख सकते हैं, राम रामो रामः। मैं राम के आपको बता भी देती हूँ क्योंकि ये बहुत यूजफुल है। जब भी कभी आकारांत पुल्लिंग में आपको तृतीय विभक्ति के वचन लगाने, तृतीय विभक्ति में के साथ होता है, तो अगर मैं बोलूँ राम के साथ तो आप लिखेंगे रामेण, एन लग जाता है, जैसे यहाँ पे मित्रेण लग गया, यहाँ पे कंदुकेन लग गया। उसके बाद रामेण के बाद आएगा रामाभ्य, दो रामों के साथ रामाभ्य भ्याम, रामाभ्याम। और थर्ड में आता है रामई, आई लग जाता है। राम के साथ, दो रामों के साथ, बहुत सारे राम के साथ। ठीक है, ऐसे अगर एक वचन में आपको पुल्लिंग में लगाना है, के साथ लिखना है किसी के पीछे, तो आप लिखेंगे गेंद के साथ तो कंदुकेन, और बहुत सारी गेंदों के साथ तो कंदुकई। एक घोड़े के साथ तो अश्वेण, और बहुत सारे घोड़ों के साथ तो अश्वई। ठीक है, मृगई बहुत सारे मृगों के साथ, कमलई बहुत सारे कमलों के साथ सुशोभित होता है हमारा जो तड़ाग है, जो पोखर है, सरोवर है, तालाब है। ओके, लेकिन अगर हम बात करें आ, उसकी आपके स्त्रीलिंग की, स्त्रीलिंग की तृतीय विभक्ति में होता है, अगर किसी स्त्रीलिंग किसी शब्द के साथ कहा जाए, जैसे यहाँ पर बालिकाओं के साथ बालक पढ़ते हैं, तो उसमें होता है लता का बता देते हैं, लतिया मतलब एक लता के साथ, लताभ्याम मतलब दो लताओं के साथ, एंड लता भी बहुत सारी लताओं के साथ। तो किसी का भी है, मान लीजिए एक बकरी के साथ तो अजा, अजा बोलते हैं, दो बकरी के साथ अजाभ्याम और अजा भी। ऐसे बालिका, बालिकाभ्याम, बालिका भी। ठीक, तो ये तृतीय विभक्ति हमने पढ़ ली कि किस तरीके से आपको ये तृतीय विभक्ति में वचन लगाने हैं। किसी भी शब्द में किसी के भी साथ अगर आए इसके साथ, तो उसमें आप ऐसे लगाएंगे, एक में एण, दो में आभ्याम, तीन में आभे आई अगर पुल्लिंग है, और अगर स्त्रीलिंग है एक में आया, दो में भ्याम, तीसरे में आभि। ओके, अगला प्रश्न, अधोलिखितम वृत्त चित्रम पश्यत, इस लिखे हुए चित्र को देखिए। उदाहरण अनुसारेण, उदाहरण के अनुसार कोष्ठक गते शब्द उचित वाक्यानि रचित, कोष्ठक से शब्द को चुनकर उचित वाक्य की रचना करिए। जैसे यहाँ पर इसने रहीम चुना, रहीम दूसरे से चुना मित्र, सह मित्र के साथ क्रीडति खेलता है। रहीम कमलेन कमल के साथ, मतलब कलम से, माफ करिएगा कमल नहीं, कलम से मतलब पेन से पत्रम लिखती, पत्र लिखता है। ये इस पार्ट में आपको तृतीय विभक्ति बताई हुई है। उसके बाद रहीम, रहीम चषकेन जलम पीबती, चषकेन से गिलास से जल पीता है। रहीम नौका से जल विहार करता है, तो नौका का क्या हो जाएगा? नौका क्या का हो जाएगा? नौकिया। मैं इसमें ही आपको बता देती हूँ, नौकिया जल विहारम करोति, नौका से जल विहार करता है। रहीम तुलिका से चित्र की रचना करता है, तुलिका बोलते हैं स्केल को, तो आप लिखेंगे रहीम तुलिकया, क्योंकि एक है और एक में लतिया होता है, है ना, तुलिकया, तुलिका से उसकी रचना करता है। रहीम द्विचक्री का मतलब होता है आपकी साइकिल, द्विचक्रिका से क्या करता है? आपणम गच्छति, मार्केट जाता है, तो द्विचक्री कया लतिया। जब भी कभी एक वचन में आप स्त्रीलिंग का शब्द इस्तेमाल करेंगे तो उसमें अया लगेगा, नौकिया, तुलिकया, द्विचक्रिकया। लेकिन अगर आप बात करेंगे पुल्लिंग की तो फिर माँ लगेगा, एन लगेगा, मित्रेण, कमलेन, हस्तेन, रहीम हाथों से कंदुकम क्षिपति, कंदुक को जो है फेंकता है, गेंद को फेंकता है, तो हस्तेन, वायु या वायुयायेन, वायुयानेन हिया आगच्छत, वायु वायुयान से, जहाज से यहाँ आता है। ओके, तो इस तरीके से आपको इनमें चेंजेस करके, इनमें तृतीय विभक्ति लगा के के साथ वाला, और फिर इनको ऐड करके वाक्य बनाने हैं और उनको नीचे लिखना है। आगे है कोष्ठकात, कोष्ठक से उचित पद प्रयोगेन, उचित पद के प्रयोग से रिक्त स्थानानि पूर्यत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। धनिक डैश धनम ददाती, धनिक किनको धन देते हैं? निर्धन को, गरीब को। इसमें द्वितीय विभक्ति का वो लगेगा निर्धनाय, निर्धन को, कर्ता ने कर्म को, निर्धनाय। बालक डैश विद्यालयम गच्छति, बालक पढ़ने के लिए विद्यालय जाते हैं, तो इसमें आएगा पठनाय। सजना डैश जीवंती, सज्जन जो है दूसरों के उपकार के लिए जीते हैं, तो परोपकाराय, परोपकार के लिए। पठनाय, निर्धनाय, परोपकाराय। प्रधानाचार्य डैश पारितोषिकम यच्छति, छात्र प्राचार्य, प्रधानाचार्य जो हैं वो बच्चों को पारितोषिक मतलब कि जो अवार्ड है वो देते हैं, तो इसमें आएगा छात्रों को, बहुत सारे हैं ना, छात्रेभ्य, यच्छति आ गया ना यहाँ पे हम्म। डैश नमः, ये नमस्कार करते हैं, इनको नमस्कार करते हैं मतलब तो शिक्षकाय, शिक्षकों को। को में जब भी बारी आएगी तो ये लगेंगे आपके निर्धनाएँ, धनिक निर्धनों को धन देता है, बालक पढ़ने को विद्यालय जाते हैं, सज्जन दूसरों के उपकार को जीते हैं, प्रधानाचार्य बच्चों को पारितोषिक देते हैं और शिक्षकों को नमस्कार। ओके, को में आई लगता है पीछे शब्द के। और इसी के साथ आपका पार्ट भी ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो थोड़े से समझ में आ रहे होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। And wait for next chapters video to come.